Hello students, this is video number 5 of Geometrical Optics and fourth video on plane mirrors. और इसके अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं angle of DEVIATION और रोटेशन ऑफ मिरर के बारे में। ठीक है, दो टॉपिक्स इसमें मैं वीडियो में कवर करूंगा, angle of DEVIATION and rotation of mirror. ये जो डायग्राम मैंने बनाई है इसके साथ तो आप फैमिलियर हो ही कि हमने एक ये इंसिडेंट रे है, ये रिफ्लेक्टेड रे है, ये एंगल आई, ये एंगल are. मैं बोल आर रहा हूं लेकिन लिखा आई है क्योंकि मुझे मालूम है लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन के अकॉर्डिंग कि ये दोनों एंगल्स बराबर होते हैं, इसलिए दोनों को मैंने आई लिख दिया। फाइन। मुझे बड़ी क्लियरली मालूम चल रहा है एक चीज का कि अगर ये मिरर ना होता, अगर ये मिरर ना होता तो ये लाइन, ये रे ऐसे गई होती सीधा। ठीक है, ये रे अगर ऐसी जाएगी, मतलब जाना इस रे ने ऐसे था मिरर के बिना, मिरर के कारण ऐसी हुई, तो दोनों के बीच का जो एंगल होता है ना, क्या बोला मैंने, अगर मिरर नहीं होता तो ऐसे जानी थी, लेकिन मिरर की होने की वजह से रे ऐसे गई, रिफ्लेक्ट हो गई, तो इन दोनों के बीच का जो एंगल आया ना, this is called angle of DEVIATION represented by del, and it is equal to, very clearly you can see this कि ये एंगल टोटल 180 डिग्री है, तो 180 डिग्री में से 2i माइनस कर दो तो ये एंगल हो गया, तो we will write it as 180 degree minus 2i, और we can say, और we can say pi minus 2i। अब वो डिपेंड करता है कि आपने रेडियंस में लिखा है या आपने डिग्रीज में लिखा है। तो 180 minus 2i is the angle of DEVIATION in case of a plane mirror. तो ये आपने अपने पास याद रख लेना है, याद रख लो इस चीज़ को, ओके, काम आएगा। ठीक है, सिंपल टॉपिक है ये, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। देखो ये आपका क्वेश्चन है, इसके ऊपर दो मिरर्स लिए हैं जिनके बीच में एंगल 60 डिग्री है, इंसिडेंट रे इसके ऊपर एक गिरी है 40 डिग्री पे, नॉर्मल के साथ एंगल बना रही है 40, यानी ये एंगल ऑफ इंसिडेंस आपको गिवन है। ठीक है, तो आप इतनी बात याद रखना, जिसके ऊपर, जिसके ऊपर रे गिरेगी उसको हम मिरर 1 मानेंगे और जिसके जो दूसरा मिरर होगा उसको हम मिरर 2 मानेंगे। सो, जिसके ऊपर पहले रे गिर रही है, अगर इसके ऊपर पहले गिरती तो इसको मिरर 1 मानते, लेकिन इस बार इसके ऊपर गिर रही है पहले रे, तो इसलिए हम इसको मिरर 1 मानेंगे। ठीक है, तो मिरर 1 के ऊपर रे गिरी है जिसका angle of incidence is 40 degree, आपको टोटल angle of DEVIATION निकालना है। आप देखो कि कैसे करेंगे हम ये, देखो एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन पता चल गया सीधा सीधा, ये लो, ठीक है, ये बना दिया हमने। This angle will be 50 degree, sorry 40 degree, very simple.
ये वाला एंगल कितना होगा? 50 डिग्री होगा। आप देखो बड़ी क्लियरली नजर आता है आपको, नॉर्मल के साथ अगर वो 40 बना रहा है तो ये टोटल एंगल अगर 90 है तो ये 50 होगा, तो ये एंगल 50 डिग्री हो गया। मैं लिख नहीं रहा, गंद डलता है यहाँ, ठीक है। ये कितना हो गया? This will be 70 degree, this will be 70 degree. Angle of triangles के हिसाब से 180 डिग्री सम होता है, ठीक है, 180 डिग्री सम है, तो इसके हिसाब से कितना आ गया? Um, this comes out to be one, uh, sorry, um, 50 degree and this is 70 degree, तो this angle is 70 degree, ठीक है। अब 70 डिग्री है, तो अब इस मिरर के लिए एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना है ये निकालने के लिए मुझे पहले नॉर्मल बनाना पड़ेगा। आओ नॉर्मल बनाएँ, ये लो बन गया normal. This angle will be 20 degree, this angle will be 20 degree and hence देखो अब कितना पता चल गया आपको। और यहाँ से मैं बताता हूँ आपको, ये एंगल आपका 20 डिग्री, 20 डिग्री के बाद मैं यहाँ पे इसकी क्या बनाऊंगा, इसकी रिफ्लेक्टेड रे बनाऊंगा। This will be reflected ray and this will angle will also be 20 degree, ठीक है। तो अब दो डिविएशंस यहाँ हुई हैं, पहले यहाँ हुई, पहले फर्स्ट मिरर पे हुई, फर्स्ट मिरर पे angle of deviation कितना आया, देखो ध्यान से मैं बताता हूँ आपको कैसे निकालेंगे हम, आप जरा ध्यान देना इस पे। ये आप एरोज भी बनाओ, this is the reflected ray for first. Um, अब देखो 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 देखो, ये, ये रे अगर निकल जाती है ऐसे तो ऐसा होता, ये एंगल कितना होगा आपको मैंने पहले बता दिया था कितना होगा। This angle will be, this angle will be 180 degree minus 80, 100 degree. तो ये 100 डिग्री एंगल है, 100 डिग्री एंगल है। और कैसे है ये, ये 100 डिग्री कैसा है, 100 डिग्री क्लॉकवाइज है, 100 डिग्री क्लॉकवाइज है। तो this is 100 degree clockwise. तो first del one, del one first mirror के लिए डेल वन इक्वल टू क्या आ गया, 100 डिग्री, लेकिन क्लॉकवाइज, ध्यान देना प्लीज, 100 डिग्री क्लॉकवाइज। दूसरे, दूसरे वाले के लिए ये इधर आ गया, ठीक है। ये अगर रे निकलती तो सीधा ऐसे निकल जानी थी, इसने ऐसे निकल जाना था, ठीक है। ये जो एंगल आया ये कितना आया, this angle will be, this angle will be del two and del two will be, del two will be, uh, hundred and twenty, twenty, one eighty minus forty, one forty degree, one eighty minus forty, one eighty minus forty is one forty degree, yes one forty degree. And one forty degree क्या क्लॉकवाइज की anti clockwise, again clockwise, again clockwise. So total del, del total कितना आया आपका, नेट लिख दो इसको, del net is equal to कितना आया after two reflections, after two reflections पूरा लिखना आप पेपर में, दो रिफ्लेक्शंस के बाद del one plus del two करो, दोनों क्लॉकवाइज हैं इसलिए ऐड होंगे, इसलिए क्या आंसर आएगा 240 डिग्री, 240 डिग्री क्लॉकवाइज। लेकिन प्लीज एक बात आप याद रखोगे सभी लोग कि 360 डिग्री किसी में ऐड कर दो या सब्ट्रैक्ट कर दो, एंगल को कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसलिए कोई, कोई एंगल जो है वो अगर 240 डिग्री है, अगर 240 डिग्री है तो अगर मैं इसमें 360 डिग्री थ्री सिक्सटी डिग्री का इसका डिफरेंस निकालूं तो कितना हुआ ये, इसमें से 360 डिग्री सब्ट्रैक्ट कर दो तो कितना हो गया ये, ये हो गया 120 डिग्री। तो 120 डिग्री, ठीक है, 120 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज भी यही सेम आंसर है। ये दोनों एंगल्स बराबर होते हैं, ठीक है, दोनों एंगल्स बराबर हैं। क्लॉकवाइज में कोई मेजर करेगा तो 240 डिग्री क्लॉकवाइज, और अगर दूसरी साइड से एंटी क्लॉकवाइज से चलेगा तो वही एंगल आपको क्या दिखाई देता है, 120 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। तो ये दोनों इसके आंसर हैं, और लिखोगे बीच में कि कोई भी आंसर ऑप्शन में कोई भी होगा तो आप उसको टिक करोगे। This is the next question and question is same, लेकिन इस बार मिरर वन कौन सा है, टेढ़ा वाला, और हॉरिजॉन्टल वाला जो है वो मिरर टू है, जिसके ऊपर इंसिडेंट रे पहले गिरती है वो आपका मिरर वन और दूसरा आपका मिरर टू। बिल्कुल सेम प्रोसेस मैं फिर से लगाऊंगा, आप लोग अच्छे से अंडरस्टैंड करेंगे, ठीक है। ये बना दिया मैंने नॉर्मल, नॉर्मल बनाते ही मुझे एंगल नज़र आया, इंसिडेंस थर्टी नहीं बोल देना, इट इज़ सिक्सटी डिग्री, आपको समझ आ गई बात। सिक्सटी डिग्री होते ही फिर मैं इसको क्या बनाऊंगा, इसकी एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, इसकी रिफ्लेक्टेड रे बनाऊंगा। रिफ्लेक्टेड रे बनाओ, रिफ्लेक्टेड रे बनाओ, तो रिफ्लेक्टेड रे कैसी जाएगी, reflected ray will go like this, sixty degree angle है ना, तो sixty degree angle is a big angle, इसलिए उसको अच्छे से बनाओ। मैं आपको दिखा देता हूँ, सिक्सटी डिग्री एंगल ऐसा बनेगा, ठीक है, this angle will be sixty degree, ठीक है, this angle will be sixty degree. Sixty degree जब एंगल बन गया, sixty angle of incidence is equal to angle of reflection. एक बात ये, ये अब आपकी रिफ्लेक्टेड रे है जो मिरर वन के लिए रिफ्लेक्टेड है, लेकिन इसके लिए क्या होगी, इंसिडेंट होगी। एंगल के बारे में भी पता लगाते हैं। ये एंगल थर्टी डिग्री है, this angle will be, this angle will be hundred degree. आप देख लो, ये थर्टी डिग्री एंगल होगा, this angle will be thirty degree. एक चीज़ ये, दूसरी ये, दूसरी बात ये कि अगर ये इधर जाएगा, ठीक है, ऐसे जाता, लेकिन गया कैसे, गया तो ऐसे है इसलिए, और ये आया कैसा, ये ऐसा आया, it comes out to be one eighty minus one twenty, sixty degree. तो सिक्सटी, ये दोबारा एंगल सिक्सटी डिग्री ही आया आपका, तो सिक्सटी डिग्री, तो डेल वन, मैं डेल वन की वैल्यू लिख रहा हूँ, del one equal to sixty degree clockwise, sixty degree clockwise आया आपका डेल वन, ठीक है। तो डेल वन की वैल्यू आपकी सिक्सटी डिग्री क्लॉकवाइज आई है। और अब आपने क्या करना है, अब आपने क्या करना है, अब आपने डेल टू की वैल्यू निकालनी है। डेल टू की वैल्यू निकालने के लिए आपको पता चल चुका है अभी कि ये एंगल हंड्रेड डिग्री होगा, ठीक है, एंगल हंड्रेड डिग्री होगा। और हंड्रेड डिग्री एंगल के लिए, हंड्रेड डिग्री एंगल के लिए आप पहले वो बना लो नॉर्मल। जैसे ही मैंने नॉर्मल बनाया आपको ये एंगल टेन डिग्री नज़र आएगा।
आप देख लो इसको क्या किया हमने, 60 डिग्री आपका डेल वन इक्वल टू 60 डिग्री आ गया, और 60 डिग्री कैसा आया है, 60 डिग्री क्लॉकवाइज आया है, ठीक है, 60 डिग्री क्लॉकवाइज, ठीक है। अब हम निकालते हैं दूसरा एंगल। दूसरा एंगल निकालने के लिए आपको सामने दिखाई दे रहा है कि ये एंगल 10 डिग्री है, मैंने एक्सप्लेन किया आपको पहले भी, अगर आपको नहीं पता चलता तो मैं दोबारा बताता हूँ। This angle is 30 degree, this is 100 degree, this is 50 degree. ये, ये एंगल आपका 100 होगा पूरा, लेकिन ये वाला जो बचेगा एंगल ऑफ इंसिडेंस कितना हो जाएगा, angle of incidence is, angle of incidence कितना होगा, angle of incidence is 10 degree. Angle of incidence जैसे 10 डिग्री पता चला तो आपको सारा कहानी वहीं पे खत्म हो जाती है। देखो मैं बताता हूँ आपको कैसे, ठीक है। आप इसका वो बना लो, ये बनाएंगे रिफ्लेक्टेड रे, कोई बनाने की जरूरत भी नहीं है, लेकिन बना दी हमने। फिर हमने इसको, हमें मालूम है ये एंगल जो इसने बनाना है इसके साथ, वो मैं आपको बता देता हूँ। ये भी बाहर निकालो, ठीक है, ये, ये इस तरह का आया, ठीक है, इस तरह का आया। और this is, this is, this is 160 degree anti clockwise, 160 degree anti clockwise, and when it comes out to be 160 degree anti clockwise, तो डेल टू की वैल्यू आपने लिख दी 160 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। 160 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज जैसे लिखा तो डेल नेट कितना आ गया, 100 एंटी क्लॉकवाइज, 100 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज, क्योंकि बड़े में से छोटा माइनस करो और डायरेक्शन उसकी जो बड़े की है, 160 डिग्री बड़ा है इसलिए एंटी क्लॉकवाइज। तो ये इसका नेट रिजल्ट आया 100 डिग्री। मुझे जो बात यहां पे आपको मेनली ये बतानी थी, एंगल ऑफ इंसिडेंस जैसे यहां पे 60 डिग्री आपको गिवन था, 30 गिवन था, हमने 60 डिग्री निकाल लिया। जो भी आपका पहला इंसिडेंस एंगल होगा ना, आप इतनी बात सिंपल समझ लो, आपको ये मिरर 1 इसको बोला, ये आपका मिरर 2 है। प्लीज ध्यान देना मैं जो बात बता रहा हूं, एक छोटी सी ट्रिक बता रहा हूं आपको। ये जो जितने एंगल आप लिख रहे हो ना, इन सब चीजों पे ये डिपेंड ही नहीं करता। एक शॉर्ट ट्रिक है, बड़े अच्छे से इसको ध्यान में रख के आप कोई भी इस तरह की आंसर निकाल सकते हो डायरेक्टली। कैसे? आंसर हमेशा जो एंगल होगा ना उसका डबल होगा। तो आंसर कितना आना था, 100 डिग्री, मतलब जो मिरर्स के बीच का एंगल है उसका डबल कर लो, वही इसका आंसर है। 100 डिग्री इसका आंसर बन गया। और अब चक्कर ये पड़ता है कि क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज में रोल प्ले करने वाला है आपका, मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करता हूं। रोल प्ले करेगा आपका मिरर 1 और मिरर 2 कौन है, ठीक है, वो कैसे मैं अच्छे से बताता हूं। एंगल, पहली बात तो आंसर तो बड़ा सिंपल है, क्या क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज में से वो चक्कर है क्लॉकवाइज लेना या एंटी क्लॉकवाइज लेना, लेकिन जो एंगल की वैल्यू आएगी that comes out to be the double of the angle between the mirrors, ठीक है, angle between the mirror, the here the angle between the mirrors is 60 degree, in the previous problem it was, it was 60, it was 60 degree, the answer is del net is क्या था आंसर वहां 120 डिग्री, यहाँ पे 50 डिग्री एंगल है तो इसलिए आंसर क्या है 100 डिग्री। तो आंसर सिंपल है, अब सिर्फ क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज की कहानी आपको समझानी है मैंने, जरा ध्यान देना कैसे।
देखो जैसे ये फर्स्ट प्रॉब्लम है, इन एंगल्स, इन, इन मिरर्स के बीच का एंगल कितना है 60 डिग्री, angle of incidence कितना है 30 डिग्री, बिल्कुल नहीं देखना 30 डिग्री को, कोई रोल नहीं है इसका। आंसर कितना आएगा, नेट डेल नेट कितना आएगा आफ्टर टू रिफ्लेक्शंस 120 डिग्री, 120 डिग्री आएगा। मिरर किस पे, किस पे, किस पे आपकी, किस पे आपकी इंसिडेंस रे गिरी, उसको मिरर वन मान लो, दूसरे को मिरर टू मान लो, ठीक है। और मिरर वन पे पेन रखो, यहाँ जैसे मैंने डॉट बनाया, और चलो किसकी तरफ, मिरर टू की तरफ। तो चलते चलते आपकी जो डायरेक्शन आई वो कैसी आई, क्लॉकवाइज आई कि एंटी क्लॉकवाइज I? This comes out to be, this comes out to be, um, it is, देखो दिस इज द प्रॉब्लम, ठीक है। क्या 30 डिग्री इसका इंसिडेंस एंगल है, इसको करो कैंसिल। अच्छा मैंने क्या बोला, इधर से इधर की तरफ चलो, ये कैसा आया, ये कैसा आया, ये एंटी क्लॉकवाइज है कि क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज है, ठीक है। कहाँ से कहाँ की तरफ चलना है, मिरर वन से मिरर टू की तरफ चलना है। मिरर, मिरर के बीच के एंगल्स को डबल कर दो, 120 degree, 120 degree, anti clockwise is the answer. यही हमने निकाला था फर्स्ट प्रॉब्लम में, ठीक है, यही हमने फर्स्ट प्रॉब्लम में निकाला था 120 डिग्री एंटी क्लॉकवाइज। अब देखो ये हमारी सेकंड एग्जांपल, ठीक है, मैं जल्दी जल्दी बता रहा हूँ, करना ही कुछ नहीं। ये 30 डिग्री, 130 डिग्री कुछ भी दिया हो, 13 डिग्री दिया हो, कुछ नहीं देखना है इसको। किसको देखना है, एंगल बिटवीन द मिरर। कितना आ गया भाई आंसर, 100 डिग्री। अब चक्कर किसका पड़ा, क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज का। क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज के लिए इस बार मिरर वन ये, मिरर टू ये, मिरर वन से मिरर टू की तरफ चलो। कैसे चले आप, क्लॉकवाइज चले कि एंटी क्लॉकवाइज? ये एंटी क्लॉकवाइज है, ये भी एंटी क्लॉकवाइज है, तो एंटी क्लॉकवाइज चले तो क्या आएगा, एंटी क्लॉकवाइज आंसर आएगा। यही हमारा आंसर आया यहाँ पे, ठीक है। जहां क्लॉकवाइज आए वहां क्लॉकवाइज, जहां एंटी क्लॉकवाइज आए वो एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। इस बार अगर यहाँ पे गिरती रहे, ठीक है, तो ये आपका मिरर वन होता है और इधर से इधर की तरफ चलोगे तो क्लॉकवाइज आंसर आएगा, ठीक है। तो बड़ा सिंपल है, इसमें कुछ भी मुश्किल नहीं है। मतलब आपको कोई भी, आपको कॉन्सेप्ट के साथ मैंने बताया कि angle of deviation किसको बोलते हैं, क्योंकि इंपॉर्टेंट है ये बातें कि आपको पता जरूर होना चाहिए कि angle of deviation क्या होता है, आपने उसको प्रॉपरली कैसे कैलकुलेट किया वो भी आपको आता है, ठीक है। क्योंकि कोई पता नहीं होता कभी प्रॉब्लम में अगर डिफिसिट आ जाए तो आप उसको कर पाओ, इसलिए पूरा रेज बना के मैंने आपको ट्राइंगल के एंगल्स लेके बिल्कुल प्रॉपरली बताया। लेकिन अगर शॉर्ट ट्रिक आपको बताई तो उसमें angle, angle of incidence matter करता ही नहीं है। क्या मैटर करता है, मैटर ये करता है कि आपका मिरर वन कौन है, मिरर टू कौन है, उसके ऊपर आपका क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज डिपेंड करेगा। कैसे करेगा वो मैंने आपको बता दिया, और मिरर के बीच के एंगल को डबल कर दो, वही टोटल नेट डिविएशन आएगी। ये टॉपिक है आपका रोटेशन ऑफ मिरर्स। ये डायग्राम मैंने जो बनाई है PLANE MIRROR की, ये आप फैमिलियर हो। येलो कलर का नॉर्मली मैं नॉर्मल बनाता हूँ, इसलिए यहाँ पे भी मैंने येलो कलर का ही बनाया है। तो एंगल आई, एंगल आई क्यों लिखा है ये मैंने अभी पीछे ही आपको समझाया। अब ये टॉपिक है rotation of mirrors, rotation of plane mirror. अब इस PLANE MIRROR को आपने रोटेट किया, ठीक है, रोटेट किया और रोटेट करने के बाद अब जो नया PLANE MIRROR बना वो ये बना, देखना ये है आपका घूमने के बाद प्लेन मिरर आपने घुमाया, उसको कैसे घुमाया? क्लॉकवाइज घुमाया है। क्लॉकवाइज घुमाने के बाद, क्लॉकवाइज घुमाने के बाद आपका मिरर ये रेड वाला बन गया। वो मिरर वही है, मिरर कोई चेंज नहीं हुआ, बस उसी को घुमा दिया हमने, ठीक है। रे ऑफ लाइट भी वहीं जहां गिर रही थी वहीं गिर रही है, अभी भी वही गिर रही है, आई वही है, ठीक है। लेकिन नॉर्मल तो चेंज होगा ना, तो नॉर्मल चेंज हो गया। तो नॉर्मल जो चेंज हुआ, नॉर्मल अब जो बनेगा वो यहाँ बनेगा। देखो अब, अब इस बार मैं कलर चेंज कर रहा हूँ नॉर्मल का, इसके नॉर्मल का कलर मैं बना रहा हूँ पिंक, ध्यान देना जरा, इसलिए कलर मैटर करते हैं यहाँ पे, नहीं तो डायग्राम में समझ नहीं आएगा आपको, ठीक है, डायग्राम में समझ नहीं आएगा, इसलिए ये बन गया आपका क्या, न्यू नॉर्मल, ठीक है, न्यू नॉर्मल बना। और ये एंगल नॉर्मल्स के बीच का भी कितना होगा, ऑब्वियसली मिरर्स के बीच का एंगल अगर थीटा है, थीटा से मैंने रोटेट किया तो नॉर्मल्स के बीच का एंगल भी कितना आएगा, थीटा आएगा, फाइन। नॉर्मल्स के बीच का एंगल अगर थीटा आ गया, ठीक है, नॉर्मल्स के बीच का एंगल अगर थीटा आ गया तो आपको क्या क्या दिखाई दे रहा है, आप जरा ध्यान देना। ये एंगल कितना बना आपका, अब न्यू एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या है आपका, क्योंकि रे तो वैसे ही गिर रही है, तो न्यू एंगल ऑफ इंसिडेंस अब आपका ये होगा, ध्यान देना, मैं इसको बना रहा हूं, ध्यान देना, ध्यान देना प्लीज। ये एंगल है आपका न्यू एंगल ऑफ इंसिडेंस, ठीक है, ये this is new angle of incidence which is I plus theta, which is I plus theta, fine, आ गया समझ। अब रिफ्लेक्टेड रे बनाओ, इसकी इंसिडेंस रे तो वही है लेकिन रिफ्लेक्टेड रे तो चेंज होगी ना, तो रिफ्लेक्टेड रे बना रहा हूं, रिफ्लेक्टेड रे देना ध्यान, देखना ध्यान से, रिफ्लेक्टेड रे बना रहा हूं, कलर मैं सबके डिफरेंट रख रहा हूं, तो रिफ्लेक्टेड रे बनेगी, उसका एंगल भी काफी बड़ा बनेगा और वो ऐसे जाएगी, ठीक है, वो भी ऐसे जाएगी। ये रिफ्लेक्टेड रे गई आपकी, रिफ्लेक्टेड रे का एंगल कितना है, किसके साथ, नॉर्मल के साथ, अभी भी ठीक नहीं बनी, इसको रिफ्लेक्टेड रे कम से कम यहां तक जाएगी ये, क्योंकि एंगल बहुत बड़ा है ये। अब रेड वाले मिरर को देखो, ग्रीन वाले को नहीं देखो, ठीक है। तो ये एंगल कितना आया, what is this angle, ये वाला angle, this angle will be I plus theta, angle of incidence is equal to angle of reflection, ठीक है। अब देखो हमें, हमें क्या चाहिए, हमने ये देखना है कि रिफ्लेक्टेड रे टोटल कितनी घूमी। पुरानी रिफ्लेक्टेड रे कौन थी, ये वाली, ये वाली थी पुरानी रिफ्लेक्टेड रे, नई वाली रिफ्लेक्टेड रे ये वाली, इन दोनों के बीच का एंगल मुझे बताना है कि कितना आया। दिस इज द क्वेश्चन, ठीक है, कि मिरर के रोटेट करने से, एंगल थीटा से रोटेट करने से reflected ray, angle of incidence ray तो वही रहेगी, लेकिन रिफ्लेक्टेड रे जो है वो, वो कितनी, कितने एंगल से डिफ्लेक्ट होगी, उसका कितना गैप आएगा पुरानी रिफ्लेक्टेड रे के साथ। तो ये एंगल मुझे पता लगाना है कौन सा, किन दोनों के बीच में, ठीक है, इन दोनों के बीच में एंगल पता लगाना है, ये एंगल मुझे पता लगाना है, ये वाला। तो ध्यान दोगे आप, मैं आपको दिखाता हूं कैसे निकालेंगे हम ये एंगल। ये एंगल निकालने के लिए what we need to do, हमें ये एंगल कितना है ये पता चल जाए अगर, Which angle, ये वाला एंगल कितना होगा, ठीक है, ये एंगल पे ध्यान देना, ये वाला जो छोटा एंगल बना रहा हूं ना, ये वाला, ये एंगल है थीटा माइनस आई, कितना, थीटा माइनस आई, ठीक है, बिल्कुल ये बन गया आपका थीटा माइनस आई, ध्यान देना जरा, ठीक है, this is theta minus I. अब ध्यान देना प्लीज, और जो एंगल मुझे कैलकुलेट करना है वो ये वाला है। अगर आप बड़े अच्छे से देखो इसको, थोड़ा ध्यान देना, थोड़े एंगल मुश्किल नहीं है ये बिल्कुल भी, अगर आप अपनी कॉपी पे बनाओगे बड़े मजे से आप कर सकते हो इसको, मुश्किल बिल्कुल नहीं है। एंड this angle जो हमें फाइंड करना है, दो न्यू रिफ्लेक्टेड रे और ओल्ड रिफ्लेक्टेड रे दोनों के बीच में अगर एंगल फाइंड करना है, that comes out to be I plus theta, क्योंकि ये एंगल आई प्लस थीटा है, ये वाला, ये वाला एंगल आई प्लस थीटा है, जो अभी आपने निकाला ये थीटा माइनस आई है, तो दोनों को ऐड करना पड़ेगा ये एंगल निकालने के लिए। तो I plus theta plus theta minus I is equal to two theta, ठीक है, तो टू थीटा बड़ा सिंपल था, डेरिवेशन करने इतनी रिक्वायर्ड भी नहीं थी, लेकिन आपको अंडरस्टैंडिंग होना बड़ा ज़रूरी होता है, हर चीज़ को समझना बड़ा ज़रूरी होता है, इसलिए मैंने ये पूरा कैलकुलेट आपको करके दिया। तो इसलिए अगर थीटा, अगर किसी मिरर को आप थीटा, अ, एंगल से घुमाओ तो उसकी रिफ्लेक्टेड रे जो है वो टू थीटा से घूमती है, ये बात आपने याद रख लेनी है, ठीक है। और ये डायग्राम बड़े अच्छे से बनाओ, अच्छा लगेगा आपको। देखो this is the next question. इस क्वेश्चन में पता क्या है, इसने बोला है कि ये आपका मिरर है जो मैंने हॉरिजॉन्टल रखा है, ये मिरर है, इसको हम कितना घुमाएं कि जो रिफ्लेक्टेड रे है, जो रिफ्लेक्टेड रे है वो हॉरिजॉन्टल हो जाए, रिफ्लेक्टेड रे है जो वो हॉरिजॉन्टल हो जाए। तो वो दो तरीके से हॉरिजॉन्टल हो सकती है, एक तो मिरर को भी आप क्लॉकवाइज भी घुमा सकते हो, एंटी क्लॉकवाइज भी घुमा सकते हो। मैंने एक बात पीछे नहीं बताई आपको कि अगर मिरर को आप थीटा डिग्री से क्लॉकवाइज घुमाते हो तो रिफ्लेक्टेड रे भी आपकी टू थीटा से घूमेगी, लेकिन क्लॉकवाइज ही घूमेगी, इन द सेम सेंस, उसी सेंस में घूमती है। सेंस का मतलब होता है क्लॉकवाइज और एंटी क्लॉकवाइज। तो अगर क्लॉकवाइज घूमे, क्लॉकवाइज घुमाओगे तो रिफ्लेक्टेड रे भी क्लॉकवाइज ही घूमेगी, जो अगर एंटी क्लॉकवाइज घुमाओगे तो एंटी क्लॉकवाइज ही घूमेगी, लेकिन डबल घूमती है, ठीक है। अब यहां उल्टा क्वेश्चन है, आप मिरर को, वो बोल रहा है मिरर को कितना घुमाऊं कि ये जो आपकी रिफ्लेक्टेड रे है ये हॉरिजॉन्टल हो जाए, ठीक है। तो यानी कि ये वाला इतना घूमनी चाहिए, कितना है ये angle, what is this angle, this angle is 60 degree. तो इतना 60 डिग्री उसको घुमाने के लिए आपको कितना घुमाना पड़ेगा, 30 डिग्री क्लॉकवाइज घुमाना पड़ेगा। तो 30 डिग्री क्लॉकवाइज भी इसका आंसर है। लेकिन एक और तरीका है, एक आप ध्यान दो इसमें, एक और तरीका क्या है कि अगर आप इसको ऐसे घुमाओ, इधर भी तो हॉरिजॉन्टल हो सकता है, तो इधर हॉरिजॉन्टल करने के लिए ये कितना एंगल है, this angle is 120 degree, तो 120 डिग्री है तो 60 degree anti clockwise is also answer कि अगर आप एंटी क्लॉकवाइज 60 डिग्री घुमाओगे किसको, मिरर को, तो भी ये रिफ्लेक्टेड रे हॉरिजॉन्टल ही हो जाएगी, लेकिन दोनों उल्ट एक दूसरे के एक बार आपने इधर इसको हॉरिजॉन्टल किया, एक बार आपने इसको इधर हॉरिजॉन्टल किया। सिंपल क्वेश्चन था, कुछ भी मुश्किल नहीं है इसमें। इस क्वेश्चन को आप अंडरस्टैंड करो, मैं क्वेश्चन बनाते बनाते आपको एक्सप्लेन भी कर देता हूँ कि ये जो, ये एक सर्कुलर स्क्रीन है, this is a circular screen, अच्छे से लिखो आप, this is a circular screen, और ये आपका मिरर है जिसको हम ओमेगा स्पीड से घुमा रहे हैं, ठीक है, ओमेगा स्पीड से इसको घुमा रहे हैं, और इसके ऊपर एक रे ऑफ एक रे ऑफ लाइट हमने फेंकी है, ठीक है, और इस लेकिन इसको घुमा रहे हैं। ये आपकी रिफ्लेक्टेड रे है, ये आपकी रिफ्लेक्टेड रे है जो अभी प्रेजेंटली एंगल कितना बना रही है, थीटा। स्क्रीन का मतलब ये होता है कि जो इसका यहाँ स्पॉट बनेगा, स्क्रीन पे आप देख सकते हो कि जहाँ पे आपकी रिफ्लेक्टेड रे टच करती है वहाँ पे एक स्पॉट बनेगा और स्पॉट भी घूमेगा आगे की तरफ, ठीक है। हमें बताना है कि उसकी ये लीनियर वेलोसिटी we कितनी होगी। तो वेरी सिंपल क्वेश्चन, ओमेगा किसके बराबर होता है आपको मालूम है, omega is equal to d theta by d t होता है, ठीक है, d theta by d t है किसका, किसका, ओमेगा प्लेन मिरर का। अब मैं बोलता हूं ओमेगा ऑफ रिफ्लेक्टेड रे कितना होगा, वो टू होगा, two d theta by d t, क्योंकि डबल डबल घूमता है वो, ठीक है, तो two d two theta upon d t, तो टू थीटा का टू बाहर आ जाएगा तो d two d theta by d t हो गया। तो जब two d theta by d t हो गया तो आपको पता चल गया कि आपका जो वेलोसिटी ओमेगा आर है वो ओमेगा आर किसके बराबर है, ट्वाइस ओमेगा के। ओमेगा आर जो है वो किसके बराबर है, ट्वाइस ओमेगा के, ठीक है। और वी लेकिन निकालना है आपको, तो वी निकालने के लिए आपको मालूम है omega r, v is equal to omega r होता है, तो आंसर क्या आया, टू ओमेगा आर। तो इसका आंसर क्या बन गया वी का, टू ओमेगा आर। बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन था, कुछ भी नहीं था इसके अंदर, ठीक है, इसको अंडरस्टैंड कर। ये भी लगभग उसी तरह का सेम क्वेश्चन है, एक और क्वेश्चन है। इस केस में प्लेन मिरर है ये, जिसको हम फिर से घुमा रहे हैं, लेकिन इस बार स्क्रीन आपकी जो है ना ये बिल्कुल वर्टिकल है। पिछली बार सर्कुलर स्क्रीन थी, इस बार आपकी हॉरिजॉन्टल स्क्रीन है, सॉरी वर्टिकल स्क्रीन है, बिल्कुल straight screen I mean to say. और फिर से ये स्पॉट इधर बनेगा, ठीक, ठीक है, ये आ गया। यहां से ये डिस्टेंस इसका गिवन है आपको कितना, डी, ठीक है, ये थीटा है, आपको बोला है ये फाइंड करो कि ये स्पॉट कितनी वेलोसिटी से नीचे आएगा, ठीक है, सिंपल क्वेश्चन है। और इसको आप घुमा रहे हो, इसको घुमा रहे हो प्लेन मिरर को कितने के साथ, ओमेगा के साथ, ठीक है। ये थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है मैथमेटिकली, ठीक है, अच्छे से इसको अंडरस्टैंड करते हैं। क्या इसमें आ गया कि ये v निकालना है आपको, तो v निकालना है तो मैं आपको अगर बोलूं कि ये आप इसको y ले लो, कि ये जो है ये y है, ये डिस्टेंस यहाँ से लेके यहाँ तक, तो हमें मालूम है v is equal to क्या होगा, dy by d t. V is equal to क्या होगा, dy by d t, यही होता है आपकी velocity dy by d t. अब velocity d v d y by d t है, जरा देखें जरा y है किसके बराबर, थीटा, हमें तो आंसर लेकिन थीटा और डी की टर्म्स में निकालना है, तो इसलिए मैंने क्या लिख दिया, मैंने लिख दिया y is equal to d tan theta. आप अच्छे से देखना कैसे आया, ट्राइंगल लगाओ अपने आप दिख जाएगा, y is equal to d tan theta. तो dy by d t निकाला मैंने तो क्या आएगा, dy by d t कैलकुलेशन कर लेते हैं हम। क्या था, y इज इक्वल टू हमने क्या बोला, d tan theta, d y by d t is equal to d y by d t is equal to, theta भी टाइम के साथ चेंज हो रहा है और वाई भी चेंज हो रहा है, डी वाई बाई डी तो डी तो कांस्टेंट है, तो डी टैन थीटा का क्या आएगा, sec square theta d theta by d t, ठीक है, क्योंकि जो थीटा है वो भी टाइम के साथ चेंज हो रहा है, तो इसलिए d theta by d t भी लिखना पड़ेगा, ठीक है। जैसे ही लिखा, ये आपका ओमेगा होता है, ये आपका ओमेगा, तो आंसर क्या आ गया, omega d sec square theta, omega d sec square theta, इसको ओमेगा डाल दिया ना हमने d theta by d t को, तो बस यहाँ से आंसर आ गया इसका। तो omega d sec, sorry d theta by d t जो आएगा ये किसका, d theta by d t जो है वो टू ओमेगा आएगा, सॉरी आप, क्योंकि जो थीटा है वो किसका ले रहे हो, थीटा किसका है, स्पॉट का थीटा है, तो स्पॉट का थीटा तो डबल चलेगा ना किससे, किससे आपके मिरर से। मिरर को आप ओमेगा से घुमाओगे तो जो आपका स्पॉट है वो, वो, वो कितने ओमेगा के साथ नीचे की तरफ आएगा, टू ओमेगा के साथ, तो उसका d theta by d t कितना आएगा, टू ओमेगा, तो इसलिए आंसर क्या आ गया, two omega d sec square theta. तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन था, तो अच्छे से कर लो इसको, इसको अपनी कॉपीज पे नोट करके रखो, बाकी कोई डिफिकल्टी होगी तो हम ज़रूर क्लियर करेंगे उसको। Thank you very much.